How to fix Samsung On8. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के इस डिवाइस पर आप ऐप इंस्टॉल प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप कोई ऐप को इंस्टॉल करना चाहते हैं लेकिन आप इंस्टॉल नहीं कर पा रहे तो उसके दोस्तों यहाँ पे कई सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। ठीक है, आपके डिवाइस स्टोरेज फुल हो सकते हैं, सारे सारा आपके जो डिवाइस है उसमें कई सारे एप्लीकेशंस ऑलरेडी इंस्टॉल्ड हो चुके होंगे, उसके वजह से भी हो सकते हैं। या फिर दोस्तों आप जिस प्लेटफॉर्म से डाउनलोड करना चाह रहे हैं उसके परमिशन आपने अलाउ नहीं किया होगा तो उसके वजह से भी प्रॉब्लम हो सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आप जिस प्लेटफॉर्म से इंस्टॉल करना चाह रहे हैं उसमें बग प्रॉब्लम है तो भी आपको प्रॉब्लम हो सकते हैं। ठीक है, तो ये सारे सॉल्यूशंस आई मीन ये सारे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको इस वीडियो पे मिल जाएगा। तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। साथ ही साथ अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर उसका लिंक आपको मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सबसे पहले करना क्या होगा, अगर आपको जो है ये प्रॉब्लम आ रहा है तो आप चेक करें आपके डिवाइस स्टोरेज फुल है या फिर कितना कंज्यूम हुआ आ, हो गया है। ठीक है, तो आपके जो स्टोरेज है एटलीस्ट यहाँ पे आप फ्री अप करें। ठीक है, जितने एमबी या फिर जितने साइज़ का आप ऐप डाउनलोड करने वाले हैं, इंस्टॉल करने वाले हैं, उतने साइज़ का ऐप स्पेस जो है वो खाली कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपके मोबाइल पे ऑलरेडी कई सारे एप्लीकेशंस है जो कि आपने इंस्टॉल कर रखा है तो उनको आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं। ठीक है, डिवाइस कैश उन सबको भी आप क्लीन अप कर सकते हैं, जंक फाइल्स को क्लीन अप कर सकते हैं। तो उसके बाद जाके दोस्तों जब आपका स्टोरेज स्पेस फ्री हो जाएगा तब आप डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों मान लीजिए आप यहाँ पे कोई ब्राउज़र से, कोई वेबसाइट से आप इंस्टॉल करना चाह रहे हैं ऐप को, लेकिन हो नहीं पा रहा है, तो उसके लिए दोस्तों आप सेटिंग पर जाए और यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन बायोमेट्रिक्स का। ठीक है, biometrics and security, install unknown apps पर जाए, यहाँ पे आपको मिलेगा ब्राउज़र्स। ठीक है, तो ब्राउज़र मान लीजिए क्रोम ब्राउज़र से आप इंस्टॉल करना चाह रहे हैं तो आप यहाँ पे इस बटन को इनेबल करें, इंस्टॉल अननोन ऐप्स। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आप जो है यहाँ पे क्या कीजिएगा, दोबारा से री इंस्टॉल करने की कोशिश करें, हो जाएगा प्रॉब्लम फिक्स्ड। ठीक है, और दोस्तों यहाँ पे मान लीजिए आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल करना चाह रहे हैं लेकिन नहीं हो रहा है, तो आपको सबसे पहले प्ले स्टोर के प्रोफाइल में जाना है, सेटिंग पर क्लिक करना है, अबाउट पे क्लिक करना है और उसके बाद प्ले स्टोर वर्जन पे वन टैप कर देना है। अगर अपडेट अवेलेबल है तो आपको अपडेट यहाँ पे दिखाई देगा अपडेट हो रहा है करके, ठीक है। तो आपको अपडेट कर लेना है प्ले स्टोर को, उसके बाद दोबारा से चेक करके देखिए सॉल्व हो जाएगा आपको प्रॉब्लम। अगर इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर इसके बाद भी प्रॉब्लम आ रहा है तो सेटिंग पर जाए, स्क्रॉल डाउन करें और ऐप्स को ओपन कीजिए। एंड देन यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे आ जाना है, गूगल प्ले सर्विस पर जाइए, स्टोरेज पर क्लिक कीजिए और मैनेज स्टोरेज पर जाके इसका जो डेटा है दोस्तों उसको क्लीन अप कर दीजिए, ठीक है। ओके करके आपको क्लीन अप करना है और उसके बाद बैक करें, गूगल प्ले स्टोर में जाए, यहाँ पे आपको दोबारा से सेम प्रोसेस स्टोरेज पर जाना है, क्लियर डेटा पर क्लिक करना है, डेटा क्लियर करना है एंड इसके जो परमिशन है उनको अलाउ कर दीजिए और उसके बाद डिवाइस को रिस्टार्ट करते हुए इंटरनेट कनेक्शन को इनेबल करें और उसके बाद चेक करके देखिए आपके जो इशू है, आपके जो प्रॉब्लम है डेफिनेटली इतना में ही फिक्स्ड हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आते हैं, ठीक है, जस्ट बाय एग्जांपल, तो आप दोस्तों अपने जो यहाँ पे जीमेल का अकाउंट होते हैं, ठीक है, जिससे आप प्ले स्टोर को क्रिएट करते हैं या फिर प्ले स्टोर में लॉगिन करके रखते हैं, तो आपको वो जीमेल अकाउंट या फिर आपके जो गूगल अकाउंट है उसको रिमूव करके री-ऐड करके देखना है, तो उससे भी आपका काम बन जाएगा। साथ ही साथ आपके डिवाइस सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं है तो डिवाइस सॉफ्टवेयर भी अपडेट ज़रूर से कर लेना, ठीक है। तो इस तरीके से जाके आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.